नमस्काराः सर्वेभ्यः मित्रवर्येभ्यः। आइए, स्वागत है आपका प्रारंभिक रचना अनुवाद कौमुदी के अंतर्गत इस चतुर्थ कक्षा में। तो आइए हम चतुर्थ कक्षा के अंतर्गत बताए गए विभिन्न नियमों के अनुसार अनुवाद को प्रारंभ करते हैं, जिसमें लट लकार वर्तमान में हमारा चल रहा है। लट लकार जो समस्त दस लकारों में प्रथम लकार है, उस लकार के बारे में हम चर्चाएँ कर रहे हैं जो वर्तमान काल के शब्दों को प्रतिबोधित करता है, तो वह लट लकार है। और उसके अंतर्गत हम दो धातुओं का प्रयोग करेंगे आज। एक क्री धातु यानी कि डुक्रई करणे धातु जो करने अर्थ में होती है, और द्वितीय धातु अस जो होने अर्थ में होती है। तो इन दो धातुओं का प्रयोग हम आज अच्छी तरह से जानेंगे। तो आशा है आप इस कक्षा को अंत तक देखें और यहाँ से अपने ज्ञान को अर्जित करते हुए अनुवाद करने में संस्कृत के इस प्रारंभिक प्रारंभिक पद पर अच्छी तरह से आसीन हो, क्योंकि हम संस्कृत वांग्मय को तभी जान सकते हैं जब हम अनुवाद रूपी संस्कृत के मुख को जान सकते हैं। सर्वप्रथम मुख ही होता है, तो हम अनुवाद को अच्छी तरह समझें ताकि हमें संस्कृत के समस्त ग्रंथों को पढ़ने में आसानी हो जाए और उन अमृत रूपी ग्रंथों को हम पढ़ पाएँ। तो आइए प्रारंभ करते हैं, अत्यधिक समय को न लेकर के। तो आइए देखते हैं। तो सर्वप्रथम लट लकार धातु है क्री करने अर्थ में, जैसे कुछ क्रिया की जाती है तो उन अर्थों में है। तो आपको प्रारंभ में बताया है तीन वचन होते हैं, एक वचन, द्विवचन, बहुवचन, और तीन पुरुष होते हैं, प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष व उत्तम पुरुष। प्रथम पुरुष को अन्य पुरुष भी कहा जाता है। तो आप पुरुष उसी प्रकार इन रूपों में लगा लें और वचन भी उसी प्रकार इन रूपों में आप उपयोग कर लीजिए। तो प्रथम पुरुष का रूप पढ़ेंगे हम, करोति कुरुतः कुर्वन्ति, और मध्यम पुरुष में होगा करोषि कुरुथः कुरुथ, और उत्तम पुरुष में होगा करोमि कुर्वः कुर्मः। इस प्रकार से रूप चलेंगे। और करोति एक वचन, कुरुतः द्विवचन, कुर्वन्ति बहुवचन, इस प्रकार से। तो अगले अग्रिम धातु पढ़ते हैं। अग्रिम धातु है अस धातु, होने अर्थ में है।
तो जैसे बोलते हैं ना, सह अस्ति, वह है। तो ये अस्ति प्रायः संस्कृत के समस्त वाचकों के मुख से अस्ति शब्द बहुत प्रचलित है और अत्यधिक सुपरहिट भी है। तो यह अस्ति शब्द जिन लोगों ने नहीं जान रखा है तो वह जाने अस धातु के यह प्रथम पुरुष एक वचन का रूप है। अस्ति स्तः शंति, मध्यम पुरुष में होगा असि स्थ स्थ और उत्तम पुरुष में होगा अस्मि स्वः स्मः। इस प्रकार से रूप चलेंगे। तो आइए कुछ एकाध नियम इस अभ्यास के अंतर्गत होंगे, जिन नियमों को भी हम भली भांति जान लेते हैं। तो आज का नियम सरल है और किंतु हमें सर्वदा दिमाग में, सर्वदा हमें अपने मस्तिष्क में और सर्वथा सर्वदा हमें अपने व्यवहार में इसको उपयोग करना चाहिए। तो नियम यह है कि संस्कृत में, संस्कृत भाषा में चौ, जो चौ शब्द अव्यय है यह, अर्थात इसका अर्थ होता है, इसका अभिप्राय होता है और, तो इसका एक शब्द के बाद ही करना चाहिए। इसका उपयोग जो है एक शब्द के बाद ही करना चाहिए। तो वैसे प्रायः एक शब्द के बाद नहीं कहेंगे, दो शब्दों के बाद। जैसे हम जैसे प्रायः कुछ बोलते हैं, जैसे हम कहेंगे राम और श्याम, राम और श्याम, या कहेंगे हरिद्वार और इलाहाबाद। तो हिंदी में तो हम और जो शब्द होता है इस और को दो शब्दों के बीच में उपयोग कर लेते हैं, किंतु संस्कृत में इस और का रूप जो च है, उस च को हम बीच में न करते हुए दो शब्दों के बाद उसका उपयोग करते हैं। जैसे हमने बोला राम और श्याम, किंतु नहीं, संस्कृत में हम बोलेंगे राम श्याम च। चौ का अर्थ और है, आप भली भांति जान लें, तो वही चौ को हम दो शब्दों के बाद उपयोग करेंगे। अब जैसे हमने कहा हरिद्वार और इलाहाबाद, तो उसको कहेंगे हम हरिद्वार इलाहाबाद चौ, इस प्रकार से। अभी मैं आपको हिंदी के माध्यम से समझा रहा हूँ, इसी प्रकार हम संस्कृत में भी करेंगे। जैसे कहेंगे रामः श्यामश्च, राम और श्याम, तो च का प्रयोग हमने प्रायः यदि हम किसी दो वाक्यों को किसी को बता रहे हैं, दो शब्दों को बता रहे हैं, दो शब्दों का ज्ञान करवा रहे हैं, तो च को हम उन दो शब्दों के बाद ही करेंगे उपयोग, बीच में उनका उपयोग न करें, क्योंकि वह हिंदी का नियम है, संस्कृत का नहीं। संस्कृत में दो शब्दों के बाद ही च का प्रयोग किया जाता है, जैसे सीता गीता च, इस प्रकार। ये कुछ उदाहरण है आपके लिए। राम लक्ष्मण च, लेकिन हम वैसे तो बोलते हैं राम और लक्ष्मण, यानी हम बोलते हैं राम च लक्ष्मण, लेकिन नहीं, यहाँ पर बोलेंगे राम लक्ष्मण च और सीता गीता च बालकः बालिका च। इस प्रकार से हमने च का उपयोग कहने का मतलब है कि दो शब्दों के बाद ही इसका उपयोग हमें करना उचित है।
तो आइए अब संस्कृत मुख्य हमारा ध्येय है संस्कृत अनुवाद करना। तो संस्कृत अनुवाद के अंतर्गत हम वाक्यों को देखते हैं। तो आप सभी से सर्वप्रथम यह निवेदन है कि आप प्रारंभिक रचना अनुवाद कौमुदी के अंतर्गत चतुर्थ अभ्यास में दिए गए समस्त शब्दों को, उनके अर्थों को प्रायः पुस्तक में देख लें और फिर सामने वीडियो को देखें, क्योंकि वहाँ विभिन्न शब्दों को दिया गया होगा, संख्या को दे रखा होगा, एक से लेकर दस तक की, एक को क्या कहते हैं, दो को क्या कहते हैं, और विभिन्न शब्दों के अर्थ दिए होंगे, जैसे कुत्र क्या होता है, कुतः माने कहाँ से होता है, इत्थम माने क्या होता है, अद्य माने, तो उन शब्दों को देख लें और उन्हीं शब्दों का उपयोग हम यहाँ पर आज करेंगे। और ऊपर जो हमने दो धातुएं पढ़ी, क्री और अस, और उन दोनों धातुओं का प्रयोग भी हम यहाँ पर करेंगे। और लट लकार चल रहा है, ये आप सभी को विदित ही है, आप सभी जानते हैं। लट लकार का ही कहने का मतलब वर्तमान काल के ही हम वाक्यों को आजकल बना रहे हैं, क्योंकि प्रारंभिक रचना अनुवाद कौमुदी का मतलब ही यही है कि प्रारंभिक है, वो सर्वप्रथम है, इससे पूर्व कुछ नहीं है। तो इससे पूर्व यही है कि हमें रूप इत्यादि को स्मरण कर लेना चाहिए। तो सर्वप्रथम यही है। तो हम उन्हीं कहने का मतलब वर्तमान अभी चार पांच अभ्यासों में हमारे वर्तमान काल ही चलेगा, तो हम वर्तमान काल के अंतर्गत लट लकार को हम अब पढ़ते हैं और जो क्री धातु और अस धातु के रूपों का उपयोग हम यहाँ पर करते हुए अपने अनुवाद को आगे बढ़ाते हैं। तो आइए अनुवाद देखते हैं। तो सर्वप्रथम वाक्य है वह है, यहाँ पर वह होना चाहिए, ये लिखने में थोड़ा दोष है तो इसको हम अभी आपके समक्ष ही शुद्ध कर देंगे। वह, तो कहने का अभिप्राय यह है कि वह है, तो वह का उपयोग हमने सर्वप्रथम प्रथम अभ्यास में ही जान लिया था, सह। तो वह सह है, होने अर्थ में अस धातु का उपयोग किया जाता है, तो अस धातु के अंतर्गत तो वह भी एक वचन का है, तो वहां से हम अस धातु से, ये देखिए अस धातु से अस्ति ले आएंगे, वह है तो क्या होगा, सह अस्ति। वे दो हैं, तो वे दो हैं, तो अब तत्शब्द का जो सह तौ ते चलता है, तो वहां से हम तौ को ले आएंगे, सह को न ले करते हुए द्विवचन होने के कारण हम तौ ले आएंगे। तो तौ अस्ति, अब अस्ति हमने छोड़ देना क्योंकि कर्ता बदल गया है, क्योंकि तौ हो गया है, तो तौ के साथ तौ स्तः, सह अस्ति था और तौ स्तः। अब कहा सब बालक यही हैं, तो सब बालक कहने का मतलब या तीन होंगे या तीन से अधिक होंगे, तो ते हो जाएगा, ते बालकाः, बालक में भी बहुवचन होगा, बालकः बालकौ बालकाः, तो ते बालकाः अत्र, यहाँ के लिए अत्र होता है तो अत्र ही के लिए होता है एव, तो ते बालकाः अत्र एव सन्ति। अब अस्ति स्तः सन्ति का प्रयोग किया जाएगा मित्रों, क्योंकि अब बहुवचन का प्रयोग है तो सन्ति। ते बालकाः अत्र एव सन्ति, वे बालक यहीं हैं, यहाँ ही हैं या यहीं हैं, इनका अर्थ एक ही होता है। फिर है तू कहाँ है, अब मध्यम पुरुष का प्रयोग प्रारंभ हो गया है। तू तो त्वम कहाँ के लिए, कुत्र है के लिए असी, क्योंकि मध्यम पुरुष के अंतर्गत अस्ति नहीं आएगा तो असी आएगा, असी, त्वम कुत्र असी। फिर होगा मध्यम पुरुष द्विवचन, तो त्वम नहीं युवाम, युवाम अत्र, यहाँ है ना यहाँ, तो युवाम अत्र एव, असी के बाद क्या आता है द्विवचन में, तो स्थः, युवाम अत्र एव स्थः, तुम दोनों यहीं हो। फिर मध्यम पुरुष का बहुवचन है यूयम, तुम युवाम यूयम होता है ना, तो यूयम कुत्र स्थ, यूयम माने तुम सब, कहाँ, कुत्र माने कहाँ, स्थ माने हो, तुम सब कहाँ हो। अब मध्यम उत्तम पुरुष का प्रयोग है, मैं बालक हूँ, मैं बालक हूँ, मैं भी बालक ही हूँ, आप सब बालक ही हैं पढ़ने वाले, तो मैं, ये तो प्रायः वाक्य बनाया जाता है, तो मैं अहम बालक बालकः हूँ अस्मि। मध्यम पुरुष उत्तम पुरुष में क्या रूप बनता है देख लीजिए मित्रों, अस्मि स्वः स्मः, तो अस्मि स्वः सः अस्मि स्वः स्मः, तो होगा अहम बालकः अस्मि। इस प्रकार से हम अपना, इस प्रकार हम हम जो भी हैं, भले हम बालक हैं या हम अपना बालक के रूप अपना नाम ले लें, तो अहम, जैसे प्रायः किसी का नाम राम है तो अहम रामः अस्मि, अहम श्यामः अस्मि, इस प्रकार से जैसे मैं सतीश हूँ, अहम सतीशः अस्मि, इस प्रकार से प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि उत्तम पुरुष स्वयं के लिए होता है, आप सभी जानते हैं, तो अहम बालकः अस्मि यह होगा। हम दोनों भी यही हैं, अब दोनों के लिए आ गया है, तो आवाम अपि, ध्यान रखिए आप शब्दार्थों में शब्दकोश में देखिए, भी के लिए अपि का उपयोग किया जाता है, तो आवाम अपि यहीं के लिए अत्र एव के लिए ही हैं। तो क्या होगा? आवाम अपि अत्र एव स्वः। हम दोनों भी यहीं हैं। अस्मि के बाद स्वः आता है ना तो अस्मि स्वः। फिर है हम सब मनुष्य हैं। हम सब मनुष्य हैं तो वयम मनुष्याः स्मः। वयम मनुष्याः स्मः। वह क्या करता है? तो वह सह करोति। तो फिर प्रश्न हो जाता है, आकांक्षा आती तो किम करोति? तो सह वह क्या किम करोति करता है। यह ध्यान दीजिए, क्री धातु का सर्वप्रथम उपयोग किया गया है करोति। सह किम करोति, वह क्या करता है? वे सब भोजन करते हैं। तो वे सब है तो सह तौ ते ते होगा। ते भोजनम तो भोजन कर्म है, भोजन रूप करना रूपी जो भोजन जो है वो कर्म है, उसको कर रहे हैं, उसको खा रहे हैं, तो उसमें द्वितीया हो जाएगी। तो ते भोजनम तो बहुत सारे हैं तो कुर्वन्ति, करोति कुरुतः कुर्वन्ति रूप चलता है ना, ये देखिए, करोति कुरुतः कुर्वन्ति, तो ये ये कुर्वन्ति है तो कुर्वन्ति होगा इस प्रकार से। और अब आगे देखते हैं, <clears throat> तू क्या करता है, तू क्या करता है, त्वं किम करोषि, त्वं किम करोषि मध्यम पुरुष का वाक्य है। अब फिर मध्यम पुरुष का है, त्वं यहाँ पर सबके लिए कहा गया है, तो यूयम किम कुरुथ, तुम सब क्या करते हो। फिर है मैं भोजन करता हूँ, अहम भोजनम करोमि, तो मध्यम उत्तम पुरुष का है, तो अहम किम करोमि, भोजनम करोमि, अहम भोजनम करोमि। हम सब राज्य की रक्षा करते हैं, तो सर्वप्रथम हम ले लें, हम, हम के लिए क्या होगा, वयम, तो करते हैं, वयम कुर्मः। सर्वप्रथम हम कर्ता और क्रिया को ले लें, हम वयम यहाँ पर कर्ता है और क्रिया है कुर्मः, तो वयम कुर्मः, किम कुर्मः, रक्षा, रक्षां कुर्मः, कस्य रक्षां, राज्यम, किम रक्षां कुर्मः, राज्यम, तो वाक्य होगा वयम राज्यम रक्षां कुर्मः। तो हम रक्ष धातु को ही प्रयोग कर सकते हैं, तो ऐसे होगा वयम राज्यम रक्षामः, रक्षति रक्षतः रक्षन्ति करके रूप चलेंगे रक्ष धातु के, तो रक्षामः होगा। ईश्वर एक ही है, ईश्वरः एकः एव अस्ति। फिर होगा दो बालक फूल सूंघते हैं, तो <clears throat> दो हैं तो द्वौ बालकौ पुष्पम जिघ्रतः। किस प्रकार बन गया है? जिघ्रति जिघ्रतः, क्योंकि दो है ना, द्विवचन है तो जिघ्रतः। द्वौ बालकौ पुष्पम, तो पुष्पकर्म है तो पुष्पम हो जाएगा तो जिघ्रतः। तीन आदमी खाना खाते हैं। त्रयः आदमियों के लिए मनुष्य, त्रयः मनुष्याः भोजनम खादन्ति, खादन्ति। अस्तु। फिर होगा चार बालक आ रहे हैं, चत्वारः बालकाः आगच्छन्ति। आगच्छति आगच्छतः आगच्छन्ति, बहुवचन है तो चार बहुवचन के अंतर्गत ही आता है तो आगच्छन्ति। फिर होगा पांच पुस्तकें व पांच फूल यहाँ हैं। ध्यान दीजिए मित्रों, जो हमने आज नियम पढ़ा व यानी कि और च, उसका उपयोग है ये। तो पंच पुस्तकानि, पुस्तक नपुंसक का है तो पुस्तकम पुस्तके पुस्तकानि करके रूप चलते हैं। तो पंच पुस्तकानि पंच पुष्पाणि च। देखिए हमने च कहाँ पर उपयोग करा, दो वाक्यों के बाद। यदि हिंदी का वाक्य होता तो हम इस प्रकार बोलते पंच पुस्तकानि च पंच पुष्पाणि, लेकिन यह अशुद्ध माना जाएगा नियमानुसार। तो नियमानुसार यह होगा पंच पुस्तकानि पंच पुष्पाणि च, यहाँ के लिए क्या होता है अत्र, तो अत्र संति, पांच पुस्तकें और पांच फूल यहाँ पर हैं। इस प्रकार आप भी बनाइएगा। छह बालिकाएं इस प्रकार पढ़ रही हैं। षड बालिकाः, बालिका के रूप रमा की तरह चलेंगे, रमा की आप स्मरण कर लीजिए, रमा रमे रमाः, तो बालिका बालिके बालिकाः, तो हो क्या होगा छह षड बालिकाः, इस प्रकार के लिए होगा इत्थम। आप शब्दकोश में देख लीजिए कृपया। तो षड बालिकाः इत्थम क्या होगा, पठति नहीं, बहुवचन है, छह बालिकाएं हैं, तो षड बालिकाः इत्थम पठन्ति, इस प्रकार से बनेगा। फिर है सात बालक भी यहीं पढ़ते हैं। <clears throat> कितने बालक हैं? सात, तो बालकम होगा ना, कैसे हो जाएगा बालकम? बालकम नहीं होगा क्योंकि यह पुल्लिंग का है, तो बालकाः, और बालकाः भी कैसे हो गया है, बालकः बालकौ बालकाः, राम की तरह, तो सप्त बालकाः, सप्त एक विशेषण मान लेंगे यहाँ पर, बालक तो हैं लेकिन कितने हैं, तो सात हैं, तो सप्त, सप्त बालकाः भी के लिए क्या होता है अपि, सप्त बालकारपि, तो सप्त बालकाः अपि अत्र एव यहीं के लिए हो गया अत्र एव पठंती, सात बालक भी यहीं पढ़ते हैं। आठ पाठशालाएं हैं। कितनी पाठशालाएं हैं? आठ। तो क्या होगा? अष्ट। अष्ट पाठशाला में भी बहुवचन कर देंगे क्योंकि आठ तो बहुवचन में आता है, एक वचन में तो आता नहीं है। तो अष्ट पाठशाला अत्र यहाँ एव ही है माने संति। तो अष्ट पाठशाला अत्र एव संति। अब नौ के लिए है, नव फूल वहाँ हैं, तो क्या होगा? नव पुष्पाणि, पुष्पम पुष्पे पुष्पाणि तत्र संति, वहाँ के लिए तत्र होता है, आप देख लीजिएगा, वाक्य प्रयोग भी कर लीजिएगा। तो नव पुष्पाणि तत्र संति। फिर है दस आदमी गांव जा रहे हैं, क्षमा कीजिए रही है नहीं होगा, रहे हैं होगा, तो क्या होगा? दश मनुष्याः। कति मनुष्याः? दश मनुष्याः ग्रामं गच्छन्ति। कुत्र गच्छन्ति? ग्रामं। कुत्र माने कहाँ, तो कुत्र के जगह हम गांव लगा देंगे, तो गांव कर्म है, तो ग्रामम ग्रामे ग्रामाणि, तो ग्रामम द्वितीय विभक्ति एक वचन, तो क्या होगा? दश मनुष्याः यानी कि दस आदमी ग्रामम गच्छन्ति, दस आदमी गांव को जा रहे हैं। तो इस प्रकार से हम इन अनुवादों को देख सकते हैं। तो आप भी प्रायः ऐसे वाक्य प्रयोग कीजिएगा और अन्य नियम उस पुस्तक के अंतर्गत नीचे दिए होंगे। आपसे आशा है आप अपने लिए खुद संस्कृतमय होने के लिए, संस्कृत के ग्रंथों को जानने के लिए उन अभ्यासों का प्रयोग करें। तो सुंदर सा आप सभी के समक्ष अगले नियमों को लेकर के आऊँगा, जिनमें अग्रिम अभ्यास होंगे जो, जो महत्वपूर्ण हमारे दिनचर्या के लिए, हमारे व्यवहारिक व्यावहारिक स्वाभाविक और व्यावहारिक प्रयोग के लिए जो प्रयोग किए जाते हैं। अब नियम आने वाले हैं जो ऐसे हैं कि हम अभी तक नहीं जान पाए हैं, तो उन नियमों को हम जानेंगे। तो पुनः कल आप सभी की सेवा में समुपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए धन्यवाद। नमः संस्कृताय।